प्रेंड्स वेल्कन टो दे न्यू वीडियो आपको यह वताऊंगा कि अभी जो शेर मार्केट में अचानक से रह रही है इस रही में क्या आपको सस्टेनेबल पोड़ फोलियो को इमीडियेटली सेल करना चाहिए या फिर आपको होल करना चाहिए तो फ्रेंड्स जैसा कि हमने अपने लास्ट वीडियो में बताया था कि मार्केट अपने नीचले अस तरों पर चल रही थी हमने अपने लास्ट वीडियो में यह भी रिकमेंट किया था कि आपको इस वीडिय करनी है पट अच्छी क्वाइटि के स्टॉक्स में तो आज दोस्तों तक्रीबन जब से गवर्मेंट के इतिहासिक फैसलों के बाद जब से मार्केट में जबर्दस तेजी आई है इंट्राडे रैली वाज हाइस्ट इन मार्केट और लास्ट वीक जो इंट्राडे की रैली हुई है वो जबर्दस हुई है तक्रीबन इंडेक्स में 10% का मोटा मोटी अगर अब देखा जाए तो इंक्रिमेंट हो गया है तो क्या आपने उसका फैदा उठाया या आप चुक तो उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पहली चीज आज ही अपने पॉर्टफोलियो को चेक करें और ये देखें कि कौन सा शेयर है जिसने मुझे इस रैली में जबर्दस रिटर्न दिया है तो आज ही आप उसको चेक करें और उसको हो सके तो अभी इस प्राइस पे सेल कर इसलिए जरूरी है क्योंकि दोस्तों स्टॉक मार्केट में प्रॉफिट बॉकिंग इस एन आट मैं यहां से मार्केट ऊपर नहीं उठ सकता बट दोस्तों आपको एक पॉट्फोलियो में प्रॉफिट हो रहा हो तो कई बार प्रॉफिट बॉक कर लेने में भी वह बढ़ा फोल कर रहें तो एक रीजन होना चाहिए एक क्लारीटी होनी चाहिए एक डिरेक्शन होना चाहिए वरना उसके अलावा आपको स्टॉक मार्केट में वरना एक्जिट ले लेनी चाहिए तीसरी चीज़ दोस्तों यह जो रहली आई है तकरीपन 10% की इंडेक्स में इसके बा पैसा कमाने में हेल्प कर सकता है तो मेरा मानना है इस पॉब्लिक चैनल पर मैं आपको यह बताने की कोशिश कर रहा हूं वाई लो एंसल हाई डिस इस स्ट्राटेजी टूपी सेफ फॉर्ट करें टाइम अभी जो मार्केट चल रहा है उसके हिसाब से मुझे लगता है आप आपको अपने पॉर्टफोलियो को एक मतब जहां पर भी प्रॉफिट बुकिंग दिख रही है जरूर कीजिए क्योंकि प्रॉफिट बुकिंग इस एन आर्ट मैं यह नहीं कह रहा हूं कि इसके बाद मार्केट नहीं चलेगी मार्केट आगे भी चलेगी बड़ अगर आप एक प्रॉफिट बुक करके अपने आपको एक सेफर पोजिशन में लाते हैं तो यह आपके लिए दोस्तो आज का आज ही एक बहुत अड्वांटेजियस चीज होगा चौती चीज अगर आप प्रॉफिट बुक कर लेते हैं तो क्या आप उस पैसे को दुबारा इंवेस्ट करें एंसर इस नहीं दुबारा में करूंगा अगर आपने इस प्रॉफिट को बुक कर लिया तो आपको इमेडियेटली उसका प्रॉफिट अपने अकाउंट में नहीं रखना है उसको थोड़े दिन के लिए लिक्विट कैश के फॉर्म में रखें और आल्वेस रिमेंबर दिस थंगरू लगें बाई लो सेल हाई बाई हमेशा नीचे के लेवल पर करें और सेल हमेशा उपर के लेवल के चले तो आप पूछी का कि जो प्रॉफिट बुक कर रहे हैं उसको क्या करें तो उसको आप एक लिक्विट अप भी करवा सकते हैं अपने अकाउंट में भी क्योंकि मेरा मानना है कि हो सकता है कि फिर आपको मार्केट एक उपरचुनिटी देख फ्रेश इंट्री का उच टाइम पर आपके पास अगर फंड होगा तो कल का कली आप उसमें पैसा इंवेस्ट कर सकते हैं कल का कली मतलब आपके पास फंड अवेलिबल होने चाहिए और अपिर आप हमें लिखें अगर हम आपको इतना गाइनेस देनी की जरूर कोषिश करेंगे कि जो भी अपना शेयर है जिसको आप नहीं बेच पा रहे हो उसको कैसे बेच महाँ प्रॉफिट करें क्योंकि आगर आप नहीं बेच पा रहे हो और मार्केट बढ़ती जा रही है इसका मतलब है कि उस company में कुछ problem है तो उसके दो ही solution हो सकते हैं एक अगर वो अच्छी quality का share है तो wait कीजिए दूसरा आप उसको जो भी rate मिल रहा हो loss या profit उसको बेच के निकल जाएगी तो मेरा दोस्तों यही कहने का ताथ पर रहे था कि आप सभी अपने portfolio को आज का आज ही इस बड़े वे market के बाद एक recheck करें, remap करें और अपने portfolio को तुवारा से आने वाले time के लिए ready करें Profit booking is must and is an art So always keep on doing कभी wait करने की ज़रुद नहीं है तो दोस्तों इसी के साथ मैं इस video को end करता हूँ और आप सभी को congratulate करना जाता हूँ कि last rally में जिन्होंने बहुत अच्छा पैसा book किया है उन सभी को congratulations कोई और आपको specific doubt हो comment कीजिए, like कीजिए, share कीजिए और subscribe कीजिए, thank you so much